Comedian actor Sunil Grover की पिछले दिनों heart surgery हुई। अस्पताल के मुताबिक सुनील की सर्जरी सफल रही और वो बिल्कुल ठीक हैं। दो फरवरी को पीटीआई की एक रिपोर्ट में बताया गया कि Sunil Grover की heart surgery हुई। सुनील को Mumbai के Asian Heart Institute में एडमिट करवाया गया था। 27 जनवरी को उनकी सर्जरी हुई। पीटीआई ने अस्पताल के सूत्रों के हवाले बताया कि सुनील बिल्कुल ठीक हैं। न्यूज़ एटीन की एक रिपोर्ट के मुताबिक सुनील के heart में blockage डायग्नोज हुआ था। बावजूद इसके उन्होंने पुणे में एक web series की शूटिंग खत्म की। इसके बाद वो सर्जरी के लिए गए। फिलहाल वो अस्पताल में ही हैं। जल्द ही उन्हें हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया जाएगा। सुनील की सर्जरी के बारे में पता चलते ही इंडस्ट्री के लोग और उनके फैंस ने उनकी बेहतरी के लिए दुआएं करनी शुरू कर दी। एक्ट्रेस और टीवी होस्ट सिमी ग्रेवाल ने ट्वीट करते हुए लिखा, मैं ये जानकर शॉक्ड हूं कि Sunil Grover की heart surgery हुई है। वो अपनी जिंदगी दांव पर लगाकर हमारे दिलों को हंसी और खुशी से भर रहे थे। मैं उनके तेजी से ठीक होने के लिए प्रार्थना कर रही हूँ। वो बेहद टैलेंटेड कलाकार हैं। मैं उनकी बहुत बड़ी फैन हूँ। Sunil Grover लंबे समय से कॉमेडी कर रहे हैं, मगर वो चर्चा में आए कपिल शर्मा के show comedy nights with Kapil में गुत्थी का किरदार निभाने के बाद। आगे उन्होंने कपिल के दूसरे शो में डॉक्टर मशहूर गुलाटी का किरदार निभाना शुरू किया। दोनों ही किरदारों को पब्लिक ने खूब पसंद किया, मगर फिर वो कपिल शर्मा के शो से अलग हो गए। कुछ reports में इस अलगाव की वजह कपिल और सुनील के बीच हुई लड़ाई बताई जाती है। हालांकि दोनों ही एक्टर्स ने इस मसले पर कभी खुलकर बात नहीं की, इसलिए किसी को इस मसले पर पक्के तौर पर कुछ नहीं पता। सुनील ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई अजय देवगन और काजोल की फिल्म प्यार तो होना ही था से अपने एक्टिंग करियर की शुरुआत की थी। इस फिल्म में उन्होंने तोताराम नाई का ब्लिंक एंड मिस रोल किया था। आगे वो गजनी, जिला गाजियाबाद और गब्बर इज बैक जैसी फिल्मों में छोटे मोटे रोल्स करते नजर आए। विशाल भारद्वाज की फिल्म पटाखा में उन्हें एक मजबूत किरदार में देखा गया। इसके बाद वो सलमान खान की फिल्म भारत में उनके बेस्ट फ्रेंड का रोल करते नजर आए। पिछले दिनों वो Amazon prime video की सीरीज तांडव और जी फाइव पर आई सनफ्लावर में नजर आए थे। आने वाले दिनों में सुनील शाहरुख खान की एटली कुमार डायरेक्टेड फिल्म में भी दिखाई देने वाले हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है श्वेतांक ने, मैं हूं गरिमा। ऐसी ही स्टोरीज के लिए आप देखते रहिए The Lallantop.
शूटिंग के बाद हीरो हीरोइंस के कपड़े कहाँ चले जाते हैं, ये बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.